राम राम जै मा भार्ती जै च्छतिस गड़ जै हिंदुस्तान आप सभी का मेरे यूटूब चैनल सचसे सचातकार में हार्दिक अभिनंदर नेम स्वागत है आज हम भारती जनता पार्टी की कुछ छै लिस्ट आ चुकी है और 405 संसद के प्रत्यासी की घोशना हो चुकी है देखिया आप 2019 में भारती जनता पार्टी 436 सीटों पे लड़ी थी 303 सीटी थी इस बार मेरे को जो मेरे पास जो इंफरमिसन या जो मिर्क पता है 440 सीटों पे लड़ने वाली है और टार्गेट रखी है 370 सीटों का स्ट्राइक रेट 80% सूपर होना चाहिए तो अभी तक जो लिस्ट घोशित हुई है भारती जनता पार्टी का उस पे एक संचीत आकलन करने का और विश्वेशन करने का प्रियास करते हैं देखिए अद्भूत अद्भूत नाम आ रहे हैं आप देखिए आप क्या जपरदस नाम कंगना रनाओट मैं लगभग एक डिड़ माहना पहले अपने फेस्बुक पर लिखा था कि कंगना रनाओट भारती जनता पार्टी से लोग सभा का चुनाओ लड़ेगी ये सिर्फ कलाकार बास नहीं है ध्यार खनाब ये हिमाचल की बेटी है बहुत लोगप्री है बहुत निचले इस तरह से बहुत कठी मेहनत से उपर आई क्या करेक्टर है क्या लड़ाई है लेकिन एक डालाओ याद रखना आप जब इन्होंने हन्मान जी के समर्थन में और उद्धव ठाकरे सरकार के खिला जब नवनित राना जो निर्दली सांसद है अमरावती की और उनके पती जो विधायक हैं जो आदवासी समासे आते हैं तब कंगना रणाउत ने कहा था कि आज तुमने मेरा घर तोड़ा है भगवान एक दिन तेला घमन तोड़ेंगे और उसके कुछे दिन बाद सीव सेना के लोगों ने ही पार्टी तोड़ कर उद्धव ठाकरे की सरकार गिरा दी देखे आप इसमें किसी पार्टी का चवव चववन हैं मेले और पूरे के पूरे मतलब चार पार्टी चोड़ के चल दिये इसमों धो ठाकरे की गलती थी ये मेरा आकलन है बाकी आप भी बताईएगा कंगना रानाउत जी हिमाचल प्रदेश की मंडी से आप सब जानते हैं पूरी की पूरी सीथ भाटपा के पास है उ आपके हेमन सोरेन जी की भावी हैं बड़ी धाकल महिला ताका तोरवल्या सीबू सोरेन की बहूं हैं दूमका से इनको टिकर दिया जबकि प्रत्यासी सुनिल सेरेन को टिकर दे चुकी तो उनके टिकिट को काटके आपके सीता सोरेन को जारखन में दी एक नई राडिती का प्रादुरभाव नया देखिया जब क्यों आपे बाबुलाल मारांडी इतने लोग परी नेता आपके अरजुन मुंडा इतने प्रभाव साली नेता आपके दूबेजी जो गौंडा से चुनाओ लड़ते हैं आपके बड़े लोग परी बड़े धाकल नेता आप बताए इ नहीं तो जो अंदर का पानी है या अंदर का जो तला मिकठा पानी हो इक सड जाएगा और बदवुआ जाएगा नये लोग आते रहें अब कुछ लोग जाते रहें ये सिलसला लोग तत्र में चलते रहना चाहिए बसीरहाट जिस संदेज खाली की महिला के रेखा पात्रा जो आदवासी समास से आती है उसके साथ रेख हुआ उसके साथ महिला उत्पिलन हुआ सैकड़ों महिलाओं को रातरा भार रेख किया जाता था किसके साथ वो टीमसी का निता सेख जहां उसके सिबू हाजरा उत्तम सरदार के लोगों के दारा दो हजर ग्यारा से ऐसे लोग इसी में संदेज खाली आता है आप देखिया उसके बाद किष्णा नगर से राज माता अमरिता राय को टिकर दी क्या प्रभाव साली हिंदुत वादी महिला संप्रभुता के साथ खड़े होने वाली मुया मित्रा के खिलाप जिसके खिलाप भर्ष्ट अचार का आरोप लगा उसी तरह से आप देखिये आप कुरू छेतर से साड़े आड़ बजे नवीन जिंदल जी दो दो बार के सांसाथ इसी पर की घोसना करते हो साड़े आड़ बजे टिकेड मिलता है क्यों बहुत बड़े उद्योग पती इस्टिल कारोबारी आप अगर हमारे देश के उद्यो देशियों के उद्योग पती को देश में जमाना चाते हो मजबूत करना चाते हो यह द्योग पती हो देश की जंता समझती है कि करके सब आपको छोड़ेंगे जब आप अच्छे लोगों को अच्छे द्योग पती हो जिनके कारण देश का नाम मान समान है उनको चोर कहोगे वो छोड़ते जाएंगे हर्याना में कांवरेस की रिर की हट्टी मानने वाला ये जिंदल परिवार आज भारती जनता पार्टी में सामिल हो गया वाइनाट से देखे के सुरेंदरन ये पथानी मिट्टा छेतर से चुनाओ लड़े थे पिछला सांदार केरल में भारती जनता पार्टी चुनाओ लड़ने वाली है क्योंकि आपका एंटोनी जी के बेटे एक एंटोनी के बेटे वो बीजेपी प्रविस करके सांदार चुनाओ लड़ रहे हैं उसके बाद मंत्री चंसेखर जी लड़ा लड़ रहे हैं राधा किष्टन जी चुनाओ लड़ रहे हैं भारती जनता पार्टी बहुत धंदारी से चुनाला रही है हाला कि केरल में 14-15% ओट भाजपा का है अब क्या होता है वरुन गांधी के टिकेट कट गई कहां से पीली भीट से और कॉंग्रेस के एक बड़े निता जी तेंट पंद साथ के बेटा जतिन प्रसाथ को जो ब्रहमान निता के एक छवी माने जाते हैं उनक रहे हैं ये तो टिकेट कटना ही था क्योंकि वो विचार धारा से अलग हो चुके हैं अब आने वाला उनके कदम का इन्तिजार करिए अनद हेगले जी इतने ताकत और निता इनका ब्यान था कि बीजेपी चार सो सिर जीतेगी और सविधान बदल दिया जाएगा देखिए स तो आज उचित नहीं हैं सियार पिसी तक बदले जा रहा हैं दो डो ढटाइटाई सोसल अंग्रेज के बना आए जो कानून है वो बदले जा रहे हो तो बदला जाएगा लेकिन उनका ब्यान का अर्थ गरात निकला तो उनका टिकेट कार कर इतने लोग प्रीने था वहां व चरण बहरा जी उनकी टिकेट कट गई पांच लागोड से वहां रे भारती जनता पार्टी हार जी ता अपनी जगा है ध्यान रखना आप लेकिन टिकेट काटने का हिमत तो रखते ही हैं टिकेट तो काड़ते हैं और यही बदलाओ और नए लोगों को मौका देना ये बड़ा कारण भारती जनता पार्टी का है और आज ही देखवा पंजाब के धाकर नेता बेयंत स्वरगी बेयंत सिंग के पुत्र एपात्र रवनी सिंग बिक्टू इतना सांदार नेता सायद लुध्याना से सांसद है वो अभी बीजेपी में सामिल हो गया इतना सुनिल ज आखर जी पहले ही छोड़ दिये आपके सीम जी वो छोड़ दिये उनकी वाइप वो छोड़ दिये क्या बड़े बड़े नेता पूरे कॉंगरेस के छोड़ते चले जा रहा है कारण यह है कि आप आमाद्मी पार्टी से समझोता कर लिए वो आमाद्मी पार्टी जो कॉंग वीडियों बता है मैं के अन्ना मलई कोयम बटूर से सौंदर राजन चे नई दक्षिन से आप देखते जाना तमिलाडों में कितनी सीट भाजपा जीते की मैं बता हुआ जहां पर सभी सीटों पर जमाना जर्त होता है भाजपा का चाविधान सबा लोग सबा लेकिन ये के अन लड़ रही है उनीस सो चौरासी से आप कहा है ओसी जी के पिता सलावदीन ओसी जी चुनाओ जित रहे हैं चौरासी से और ये डाक्टर माधवी लता जो चेयर में है कई बड़े बड़े अस्पताल की बहुत बड़ी डाक्टर है चेरिटी चलाती है गरीबों का इलाद याद रखना इसके बारे में भी भाईस्वानी कर देता हूं कि हिंदुस्तान की बड़ी ने तब बनने वाली है बहुत बड़ा चेहरा बनने वाली है इसको भी आप देखना और रेखा पात्राजी जिसके साथ रेफ हुआ उत्पिरन हुआ मार पिट हुआ घास कटने वाल को टिकेट दी जिसके पाद दो रुपिया नहीं है वो बसीर हाट से चुना ला रही है पसीम बंगाल से आप ऐसे ऐसे लोगों की परतैसी भारती जनता पार्टी के लिस्ट में हैं वी कैसिंग जो आपके थल से नकट धस थे लगभाग उनकी टिकेट कटने वाली है और जो व हीबहदोरिया जी वाएकेज भदोरिया जी साइद गाजी अबार्द से वो इतने बड़े-बड़े नाम काटे जा रहे है भारती जनता पार्टी में ये कोई मजबूत निता ही काम कर सकता है धाकार निता ही काम कर सकता है और बिल्कुल ऐसा होना चाहिए यह देस विचार धारा पे चल रहा है लडाई विचार धारा की है जो सही है जो उचीत है परवर्तन होते रहाना चाहिए सही लोगों को मौका मिलना चाहिए कोई हंड्रेट बना रहा है कभी 90 बना रहा है कोई 80 बना रहा है इसका मतलब यह नहीं कि उसको आप बैठाओगे नहीं हो सकता है कि क को मौका देना चाहिए तभी उसके टैलेन का पता चलेगा ये आकलन ये विशेशन आपको कैसा लगा आप जरू बताईएगा और लगातारा मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब लाइक करते रहिए हिंदुस्तान के सभी ग्रूप में बेशते रहिए आप समका बहुत बहुत धन जाहिए नवां जाहिए नवां जाहिएं